अगर आप थंबनेल को देख करके कंफ्यूज होना तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। It is literally for everyone. मैं कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में आज बात करने वाला हूं जो कॉन्सेप्ट इस्लाम के कॉन्सेप्ट हैं, तो ये सबके लिए है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी कुछ आपका पर्सपेक्टिव चेंज होगा about marriage, about caste in marriage and relationships, काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ से क्लियर होकर के जाने वाले हो। तो अगर आप एक मुस्लिम गाई या गर्ल हो तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट video होने वाली है to talk to your parents about your love, about your marriage. ये बात करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है तुम्हारे लिए। अगर आप नॉन मुस्लिम हो तो भी आपके लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो पहली स्टोरी जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ वो ये है कि पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि जो भी मेरे घर में कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स होने वाले हों, चाहे वो किसी की शादी होने वाली हो, किसी की पैदाइश होने वाली हो, किसी की डेथ होने वाली हो, ये सारे इवेंट्स होने से पहले वही आ जाती है, वही in the sense message, message आ जाता है अल्लाह की तरफ से कि ऐसी ऐसी चीज़ें होने वाली हैं, ये होगी, और इस तरह की चीज़ें इन्फॉर्मेशन पहले ही आ जाती है। मीन्स कोई भी ओकेशन अगर ऐसा आने वाला होगा तो गॉड की तरफ से वो मैसेज आ जाएगा, समझ रहे हैं? तो ये कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखिएगा। दूसरी चीज, दूसरी स्टोरी है जब पैगंबर इस्लाम यानी कि मोहम्मद साहब की बेटी की शादी होने वाली होती है ना, तो उनकी शादी के लिए कई सारे लोग अप्रोच करते हैं कि मुझे शादी करनी है, मुझे शादी करनी है, और वो लोग मोहम्मद साहब के पास जाते हैं और वहाँ से वो उन सबको ही वापस भेज देते हैं कि नहीं, आपसे नहीं करनी है, नहीं करनी है, नहीं करनी है। रिजेक्ट मीन्स रिजेक्ट होते जाते हैं। जब ये सिलसिला चल रहा होता है ना, तो बहुत सारे लोग आकर के, बहुत सारे सहाबा लोग आकर के हज़रत अली से बोलते हैं कि आप जाओ, आप बोलोगे तो मान जाएंगे। हज़रत अली कहते हैं मतलब कि आप में से इतने सारे लोग हैं जिनके पास पैसे हैं, घर हैं, काफ़ी कुछ आ, मतलब जायदाद है, तो आप लोगों को अगर मना कर दिया है तो मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मेरे पास तो लिटरली कुछ भी नहीं है, घर भी नहीं है मेरे पास रहने के लिए, मुझे कैसे वो अपनी बेटी का हाथ दे देंगे? तो लोग कहते हैं नहीं नहीं तू जा, आ, मान जाएंगे, तुझे दे देंगे। ये शर्माते हुए जाते हैं और जाकर के सामने खड़े हो जाते हैं मोहम्मद साहब के, क्योंकि उन्हें पता है कि ये आए हैं इसीलिए कि आ, शादी की बात करने ही आए। तो खुद ही पूछ लेते हैं कि मतलब आ, अली आ, क्या बात है, किस लिए आए हो, फातिमा का हाथ मांगने आए हो? उन्होंने शर्माते हुए बस सर हिला दिया कि हाँ। तो नबी ने कहा इंशाअल्लाह, और हज़रत अली बाहर निकल के आ जाते हैं। लोगों ने पूछा क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या बोला? हज़रत अली ने कहा कि यार मना कर दिया। उन्होंने कहा बोला क्या, मतलब क्या मना किया, क्या बोल के मना किया? उन्होंने कहा कहा इन्होंने इंशाअल्लाह। तो लोगों ने कहा कि नबी का इंशाअल्लाह हाँ ही होता है। फिर क्या होता है, मेन चीज़ यहाँ से शुरू होती है कि फिर मोहम्मद साहब अपने जहाँ पर बैठे हुए थे, दरबार लगा हुआ था, वहाँ से जाते हैं अपने घर की तरफ, और अपने घर जा कर के अपनी बेटी से मिलते हैं और उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि बेटी जितने भी सारे लोगों के रिश्ते आ रहे हैं तुम्हारे लिए, इनमें मुझे जो सबसे ज़्यादा अजीज है, सबसे ज़्यादा प्यारा है, सबसे ज़्यादा जो मुझे अच्छा लगता है अली, उसका रिश्ता आया है, मुझे वो सही लग रहा है, क्या इसके साथ तुम्हारा रिश्ता कर दूं?
फिर हज़रत फ़ातिमा ने वहाँ पे हामी भरी, कहा हाँ इनके साथ रिश्ता कर दीजिए। फिर नबी वापस आते हैं, सभी लोगों को बुलाते हैं, पूरा मजमा बुलाते हैं और वहाँ पर आकर के डिक्लेयर करते हैं कि हाँ अली की फातिमा के साथ शादी होगी, इस डेट को होगी, इस तरह से होगी। इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है ना कि कॉन्सेप्ट, जो पहली चीज़ पहली स्टोरी मैंने बताई है कि नबी ने क्या बोला है कि जब भी मेरे घर में कोई इवेंट होने वाला होगा, अल्लाह की तरफ से वो पहले ही मैसेज आ गया है कि ये होगा। इट मीन्स कि अगर फातिमा की शादी होनी है अली के साथ तो ये मैसेज पहले ही अल्लाह की तरफ से आ गया है कि फातिमा की शादी अली के साथ होगी। ये बोलने के बाद भी कि गॉड का मैसेज आ गया है भाई कि शादी इनके साथ ही होगी, फिर भी जब वो पूछने आते हैं तो उठ के जाते हैं किसकी तरफ? फातिमा की तरफ, कि उनसे पूछेंगे, अगर वो बोल रही है हाँ तो शादी होगी। दिस कॉन्सेप्ट या ये जो स्टोरी है या जो करके दिखाया है, it is not for that situation. यानी कि ये उनके लिए नहीं था कि मोहम्मद साहब जाकर के अपनी बेटी से पूछ रहे हैं बेटी इनके साथ शादी कर दूं। It is not for her, it is for a message. क्योंकि अल्लाह ने मोहम्मद साहब को एक आइडियल बना के भेजा है कि यार इनकी जिंदगी लोग फॉलो करेंगे, इनको देख करके आगे आने वाले हजारों सालों में जब लोग इस तरह के डिसीजंस ले रहे होंगे तो उन्हें यह पता होना चाहिए कि शादी का डिसीजन बच्चे का हक है, उसका डिसीजन का फाइनल वही करेगा। अगर वो मना कर दे तो शादी शादी नहीं है। इट इज द कॉन्सेप्ट जो मोहम्मद साहब ने जिंदगी जी के दिखाया है। मतलब आज के टाइम पीरियड में भी अगर आपके पेरेंट्स आकर के आपसे बोल रहे हैं कि इससे हमने शादी फिक्स कर दी है, बहुत सारे पेरेंट्स तो बोलते तक नहीं है कि हमने शादी फिक्स कर दी है, तो मैक्सिमम बच्चे मानने को रेडी हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों ने आपको छोड़ दिया होगा, बहुत सारे लोगों ने फैमिली का नाम लेकर के आपको डिच कर दिया होगा, बहुत सारे लोगों ने फैमिली के वजह से आपको छोड़ दिया होगा। यह आज की बात है, 21वीं सदी की बात है। आज से 1400 साल पहले उस टाइम पीरियड में कैन यू इमेजिन कि वो लड़की बोल सकती थी कि नहीं मुझे नहीं करना है। फिर ये जाने की जरूरत क्या थी, पूछने की जरूरत क्या थी? और पूछ कौन रहा है? पैगंबर इस्लाम, जिनको सारी चीजें पता है, जिनके पास अल्लाह का मैसेज आ चुका है कि यार शादी तो इन्हीं के साथ होनी है, फिर भी जाकर के पूछ रहे हैं फॉर हुम, हमारे लिए, आपके लिए, आने वाली हजारों लाखों सालों में लोग जिस तरह का बिहेव करेंगे उनके लिए, कि अगर तुम्हें ये चीजें कंफर्म भी है, तुम्हें पसंद भी है कोई चीज, तो जाके पूछो अपने बच्चों से, अगर वो एक्सेप्ट करते हैं तो शादी करनी है, अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो शादी इज नॉट शादी, दैट इज ए रेप। अगर आप किसी इंसान के साथ जबरदस्ती किसी को बांध रहे हो तो, समझ रहे हो, इट इज द बेसिक कॉन्सेप्ट कि मतलब आप इमेजिन में नहीं कर सकते हो कि फातिमा कभी ये बोल सकती थी कि नहीं अब्बा जी मुझे नहीं करनी है इनसे शादी। यू कैन नॉट इमेजिन कि कभी वो बोल सकती थी।
लेकिन फिर भी उन्होंने ये जाके करके दिखाया है। जब उनकी हाँ हुई फिर आकर के लोगों से बोला है कि यस शादी होगी। यहां तो हम बच्चों से पूछते तक नहीं है कि बेटी इससे तेरी शादी फिक्स कर दी है, बस कर दी है यार, हमारे बच्चे हमारे खिलाफ थोड़ी जाएंगे, नहीं जाएंगे। बट उनसे पूछ लेने में प्रॉब्लम नहीं है, उनसे पूछ लो, शायद उनके दिल में क्या चल रहा है, यू डोंट नो, क्योंकि कभी आपने वो अथॉरिटी ही नहीं दिया है कि वो आपसे आकर के बोल सकें, आपसे आकर के बात कर सकें। आज लोग बोलते हैं ना कि हमारी इज्जत के अगेंस्ट जा रहे हैं, मैं कैसे पूछ लूं यार, मैं बाप होकर के जाकर के बेटी से पूछूं कि तुझे पसंद है या नहीं पसंद है, या तुझे कोई और पसंद है, या हम अपनी इंसल्ट समझते हैं। क्या औकात है हमारी। पैगंबर इस्लाम पूरी दुनिया में इस्लाम को लाने वाले पैगंबर अपनी बेटी से जाकर के पूछ रहे हैं तुम्हें किस बात की शर्म है, समझ रहे हो। और जहां तक बात रही दूसरी चीज जो मैंने बोला था caste system, कास्ट को लेकर के कि यार अपने ही कास्ट में शादी करनी है, अगर ये हो, ये टाइटल तुम्हारा आ रहा है, ये टाइटल आ रहा है तो ही शादी करनी है। मेरे नबी की चार बेटियां थी, इन चार बेटियों में से केवल हजरत फातिमा का ही शादी उनके कबीले में हुआ था, हजरत अली से। बाकी तीन बेटियों की शादी अलग अलग कबीले में हुई थी, अलग अलग कबीले में, कबीला इन द सेंस कास्ट, अलग अलग कास्ट में जाकर के उनकी शादी हुई है, समझ रहे हो। तो ये जो पैटर्न हम चला रहे हैं कि ऐसा होगा, इस कास्ट में है, ये है, ये खान है, ये खान है तो ही शादी होगी, ये अलग का है, ये अलग है तो ये इन दोनों की ही होगी, इनका इनका नहीं हो सकता। It is concept made by human beings, made by you, not the Islamic scriptures, not the God, it is created by you. तो थोड़ा सा अपनी गिरेबान में झांक करके देखो, क्योंकि आपको ये चीजों पर ना जाकर के जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह के सामने कल तुम्हें हाजिर होना पड़ेगा और ये जवाब देना पड़ेगा, किसने तुमको यह हक दिया था कि तुम किसी की जिंदगी का फैसला कर रहे हो। क्योंकि शादी is a very personal thing, रहना है उन्हें, जिन लोगों को साथ में रहना है, डिसीजन उनका होना चाहिए। मतलब इस्लाम ने वो हक दिया है कि तुम बैठे हुए हो शादी के मंडप में, बैठे हुए हो तुम निकाह करने के लिए, तुम वहां पे ना बोल दो, जबरदस्ती कोई तुमसे शादी नहीं करवा सकता। जबरदस्ती जो भी तुमसे शादी करवा रहा है वो क्राइम कर रहा है, क्राइम, और उसकी बहुत बड़ी सजा है, बहुत बड़ी सजा है। तो इट इज द कॉन्सेप्ट जो कि आप समझा सकते हो। जब कभी ये चीज़ समझाने की ज़रूरत पड़े कि यार बोल रहे हैं कि ये नहीं है, ये नहीं है, इससे शादी नहीं हो सकती क्योंकि इसका कास्ट अलग है, उनको समझा सकते हो। एज ए मुस्लिम, अगर आप मुस्लिम हो, वो मुस्लिम है, आप किसी भी कास्ट के हो, आप कर सकते हो। कोई इंसान आपको पसंद है, मेरे नबी फरमाते हैं शादी तो पसंद की ही होती है, और जो शादी पसंद की नहीं है वो शादी ही नहीं है।
ये चीजें सुनाओ उन्हें, बताओ उन्हें, क्योंकि उन्हें भी नॉलेज नहीं है, शायद आपको भी नॉलेज नहीं है। आप किस तरह से जाकर के कन्विंस करोगे, किस तरह से जाकर के अपनी बातें रखोगे? तो do for yourself, let them know. अगर वो मुझे सुन रहे हैं तो प्लीज आप अपने बच्चों के साथ ये ज्यादती ना करें। जिंदगी उन्होंने जीनी है, किसी इंसान के साथ पूरी जिंदगी जीनी है। अगर वही हम ना चूज कर पाए जिसका हक अल्लाह ने हमें दिया है, फिर भी हम ना चूज कर पाए just for parents, I don't think it is a good thing. आप बहुत परेशान होने वाले हो। And if you are not a Muslim, you are non Muslim, आपको यहां से कॉन्सेप्ट मिला होगा, सीख मिली होगी, कुछ चीज़ें सीखी होगी कि हाँ यार इट इज़ इंपॉर्टेंट। अगर आप नॉन मुस्लिम हो फिर भी अपने बच्चों से पूछो, ज़बरदस्ती किसी के साथ भी शादी बांध देना is not okay at all. Okay, I hope सीखा होगा। कुछ और कॉन्सेप्ट पे अगर आपको बात करनी है, इस्लाम की रियलिटी पे बात करनी है, I will be open to talk to you. Okay, किसी और टॉपिक पे आपको video चाहिए डेफिनेटली हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले video में। Bye bye.